सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हां, bell icon दबाना ना भूलें।
जैसे भगवान शंकर ने रावण की बुद्धि का मार्जन करना चाहा, कर पाए। तो जब भगवान शंकर जैसे महागुरु मार्जन नहीं कर पाए तो पृथ्वी पर कोई भी गुरु आए हैं वो कैसे करेंगे? इसलिए चेतावनी तो शिष्य को भी है कि खतरे के निशान से ऊपर बहने की कोशिश न करें, नहीं पुल पुलिया टूट जाएंगे जीवन भर के लिए। गुरु और शिष्य के बीच जो सेतु होता है वो सेतु टूट जाएगी, फिर काम नहीं बनेगा। सेतु ही टूट जाए, पुल ही टूट जाएगा हमारे तुम्हारे बीच का। और पुल क्या था, किसी को याद हो तो? गुरु और शिष्य के बीच, भगवान और भक्त के बीच सेतु क्या है? एक दिन पूरा प्रवचन चला इस पर, दो तीन घंटे चार घंटे, नहीं जी। प्रत्यक्ष सेवा उनकी सेतु है। तो जो लोग प्रत्यक्ष सेवा में एन केन प्रकारेण लगे हुए हैं उनका सेतु तो बरकरार है, चलेगा। घूम फिर इधर उधर जैसे भी दौड़ धूप, पंखा ले दौड़े, चौकी ले ही दौड़े, कि आसन ले ही दौड़े, उनकी बात बन जाएगी। लोग कहते नहीं पंखे लेके दौड़ते रहता, उसका बन जाएगा उतने में अगले का, क्योंकि प्रत्यक्ष सेवा की बुद्धि उसके भीतर है और वह सेवा की बुद्धि ही सेतु है गुरु और शिष्य के बीच, माता कुष्मांडा और उनके भक्त के बीच, माता शैलपुत्री और उनके भक्त के बीच, माता ब्रह्मचारिणी और उनके भक्त के बीच, माता चंद्रघंटा और उनके भक्त के बीच। ये सेतु मत तोड़ो। ये नवरात्रि में नौ दिन की पूजा जो प्रत्यक्षतः मां की प्रतिमा को रखकर आराधना करते हैं, यह भी प्रत्यक्ष सेवा करके उस सेतु को बनाए रखने की एक प्रक्रिया है। माता की आरती, माता के वस्त्र, माता की सजावट, माता के श्रृंगार, माता की चौकी, माता के लिए जागरण, माता के लिए वो ब-, ब-, क्या उसको बोलते हैं, कलश, उपवास अपने हाथों से, ये बेकार नहीं है, व्यर्थ नहीं है। मैं लगातार तीन दिन से कह रहा हूं, उत्सव मत छोड़ना। लगातार तीन दिन से कह रहा हूं, भजन मत छोड़ना, माता का श्रृंगार मत छोड़ना, पुष्प अर्पण मत छोड़ना, हवन मत छोड़ना, माता को भोग देना मत छोड़ना, माता की आरती करना मत छोड़ना।
क्योंकि तुम्हारे और माता के बीच नवरात्रि में यह सेतु है, यह सेतु न टूटी। और ऐसे ही जीवंत गुरु के साथ तुम्हारी सेतु है कि उनकी प्रत्यक्ष सेवा करते रहे।